हंसना मना है। शांति और अरुण अच्छे मित्र थे। उन्हें एक दूसरे के साथ खेलने में बहुत मजा आता था। घर वापस जाते समय अक्सर उनके बीच दौड़ लग जाती थी। शांति हमेशा खुश रहने वाली लड़कियों में से थी। एक दिन शांति धीमे धीमे चलती हुई कक्षा में आई। उसका चेहरा लगता हुआ था। वो बहुत उदास दिख रही थी। क्या तुम्हें किसी किसी ने डांटा? अरुण ने पूछा। शांति ने अपना सिर हिलाकर मना कर दिया। वह बैठ गई। उसने न तो सिर सर उठाकर देखा और न ही उपस्थित कहा। जब सोना दीदी ने उसका नाम पुकारा। शांति कुमारी, सोना दीदी ने ऊंची आवाज में फिर से पुकारा। शांति ने अपना हाथ खड़ा कर दिया। क्या तुम्हारे गले में खराश है? दीदी ने पूछा। शांति ने सिर हिलाकर न कह दिया। उसके गाल लाल हो गए थे। ऐसा लग रहा था जैसे उसे बुखार हो। सोना दीदी ने पूछा, तुम्हारी तबीयत ठीक है? हाँ, शांति ने फिर से सिर हिलाया, लेकिन चेहरा उठाकर उनकी तरफ देखा नहीं। आखिर शांति इतनी उदास क्यों लग रही थी? तुम्हारा छोटा भाई तो मजे में है ना? तुम्हारा पालतू कुत्ता तो तंग नहीं कर रहा ना? तुम्हारी दादी की तबीयत ठीक है ना? शांति सभी दोस्तों के सवालों पर सर हिलाती रही, लेकिन उसने चेहरा ऊपर नहीं उठाया। अरुण शांति को हंसाना चाहता था। उसे एक उपाय सूझा। उसने अपना बस्ता खोला और उसमें से कुछ निकला। जैसे ही वह उसे शांति को दिखाने के लिए दौड़ा, वह चीज़ उसके हाथ से फिसल गई। शांति ने देखा कि कोई चीज़ उड़कर उसके पास आ रही है। उसने लपक कर चीज़ को पकड़ लिया। शांति को दिखा एक बड़ा सा रबड़ का मेढक। शांति की आंखें खुली की खुली रह गई। फिर उसने मुंह खोला जोर से हंसने के लिए। तब अरुण और बाकी सबको समझ आया क्यों शांति पूरे दिन न हंस रही थी और ना ही बातें कर रही थी। दरअसल सामने के चार दांत जो गायब हो गए थे उसके। Thank you for watching this video.